अगर आपने हमारी एंट्रस्टिंग सेशन और यह सेशन उन सभी स्टूडेंट्स के लिए हैं जो कि इस समय पर NIC निलेट कमड़ा साइंस की तियारी कर रहे हैं आज इस सेशन पर हम डिश्टल लॉजिक के बहुत सारे प्रिवेसर कोशन को आज हम सब करने वाले हैं जो सेशन हैं आपके लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशल है और स्टाट करने से पहले अगर आपने अंड्रोइड आप आप ने इंस्टाल नहीं करी है तो प्लीज इंस्टाल इड़ फाम गूगल प्ले प्लेस टोर क्योंकि बहुत सारे हमारे comprehensive courses जो है वो ना Android App पर available है जैसे अगर आप gate कितरारी करना चाते हैं NIC intact कितरारी करना चाते हैं फीजीटी इसरोर कितरारी करना चाते हैं जैसे बहुत सारे competitive exams के लिए हैं उन सभी के लिए इस Android कर सकते हैं ताकि आपको बहुत सारे बैएफिट आपको यहां से मिलने वाले हैं तो चलो अपने सेशन को स्टार्ट करते आपको दिखाता हूं तो पीपिटिए आज हमने स्टर्टिंग से ही हम सारे स्टर्ट को व्लोग कवर कर रहे हैं सब्जेक्ट वाइज होंगे बहुत सारे जैसे आप देखेंगे तो आज विदाउट के बिना ही आज मैं क्लास लूँगा आपके साथ यह कोई प्राप्लम तो नहीं रहेंगी ठीक है फ्यार्ट प्राप्लम के थीक है यह वांट मी कि मैं भी स्क्रीन पर रहें तो अग्वी क्लास लूँगा अधर्वाइस इस वाल्स पर्फेक्ट युः फाइन तो कुछ गुशन साहमारे पास जैसे पहला जो कुश so odd parity of word can be conveniently tested by option number a that is or gate the second one will be add gate third one will be nor gate and the fourth one will be exor gate तो जब भी हमार पास odd parity word को हम लोग use करते है न तो उसके लिए एक ही gate को हम लोग use करते हैं that is exor gate right करते हैं तो the correct answer here is going to be option number D, D इसका सही answer है देखो odd parity होता क्या है ठीक है देखो odd parity का अंतलब क्या है if the total number of ones in data plus then the parity let me show you with the help of screen right screen से आपको दिखाता हूं ताकि explanation आपको यहां से कुछ से आपको मिल भी जाए ठीक है तो आप यहां से odd parity होता होता है if the total number of ones in the data plus the parity bit is an odd parity number of ones is called odd parity if the data is already has odd number of ones and the value of the added parity is 0 otherwise it is 1 ठीक है in that case only we can say it is odd parity और जब भी आप odd parity को यहां से use करते हैं that means just for odd parity we use exorgate तो यहां से हमार पास odd जो है so we use exorgate तो इस वाजय से the correct answer here is going to be D और आपने आपने दूसरा चैनल आपने चेक नहीं किया तो आपको बताया तो ठीक है तो दूर चैनल है मेरे पास एक मेरा एक चैनल है so that is the name of Digi Mento ठीक है एक तो यह मेरा चैनल है और जो दूसरा मेरा चैनल है that is NTA UGC Net Computer Science ठीक आप इस चैनल पर भी आप यहां से सब्सक्राइब कर सकते हैं जिन लोगों ने सिर्फ अब तक इस चैनल को ही आपने आपने नहीं देखा है तो मैं आपको इस दिखा भी आता हूं राइट एक फिल्फ देह स्क्रीन NTA UGC Net Computer Science तो Google पर आप सार्च करना जैसे मैं स्क्रीन पर आप सार्च शेर किया यहां से मैंने तो Google पर आप सार्च करना यहां से that is NTA UGC Net Computer Science और जो पहला लिंक है वो मेरा ही है तो यह हमारा दसाज चैनल है तो जिन लोग ने अपता के चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजे ताकि यहां से भी हमारी बहुत आए क्लासे है जो मैं यहां से लेता हूं और इन क्लासे को भी अब यहां से देख सकते हैं ठेक है तो चलो लेट्स कंटिन्यू करते हैं यहां से नेक्स क्वेशन पहुचता है तो एक्स्ट्री कोड इस अप्स्ट्री कोड आपने है तो एक्स्ट्री कोड नाम है हमारे पास क्यालाशन नोट इस अटर्स ऑकी तो एक्स्ट्री कोड इस अलसो विचोड नशाए तो ओप्शेंकर आपके बास अक्स्ट्री कोड होते हैं यह हमेशाए non-weighted होते हैं और साथ-साथ यह self-complimented code भी होते हैं दो बड़ होता है जब भी whenever we say we have excess three code तो दो चीज़ें यहां पर होनी चाहिए पहला यह excess three code होता है वो non-weighted है और दूसरा जो excess three code होते हैं they are also self-complimentary यान कि किसी का अगर हम compliment देंगे तो same value ही आपके पास यहां से निकलेगी ओके सो इसी वाज़ास तर करेक्ट answer here is option number B B जो है वो इसका सही answer है next question how many inputs are required in full added circuit option number A 2 option number B is 3 option number C is more than two inputs and D is none of the above कैसे बोल रहा हूं how many inputs are required in full adder circuit अगर आपके पास full adder circuit होता है तो आपके पास कितने inputs यहां पर आते हैं the correct answer here is option number B यानि कि आपके पास three inputs होते हैं ठीक है देखो जिन लोगों ने C दिया है C is not a correct answer मैं समझा देता हूं यहां से generally हमारे पास में adders होते हैं adders कई type के आपके पास ठीक है एक adder होता है जहां पर हम half adder बोलते हैं दूसरा होता हमारे पास that is full adder थर्ड होता है हमारे पास that is parallel adders और parallel adders में हमारे पास कई पर राइट फिर आपके पास आदा sequential adders sequential adders ठीक है तो जो पहरा आपके पास है half adder हाफ adder का मतब है कि हमें 2 bit को ही add करना है या निंग की adding two bits adding two input या फिर फिर two bits और इन दो bits की value जो होगी वो दो input ही यहां पर रहेंगे उसी तरीके जो फुल adder बोलते हैं तो उसका मतब है कि हम यहां से 3 bit का addition कर रहे हैं जैसे आपके पास zero plus zero plus one है यह 3 bit है इसका addition आपके पास one निकलेगा और अगर आपके पास one one plus one हम लोग करेंगे तो इसके वाले कितनी होगी यहां पर three तो जिसको हम one one की तरह यहां से represent करते हैं या अगर आपको तीन bit को add करना है तो उसको फुल एडर बनाते हैं और यह जो फुल एडर होता है इसकी जो input है वो आपके पास three input ही होंगे तीन input कौन से होगे से पहला bit यह second है यह आपके पास third है तो यह जो इदर दिखार आपके बास total तीन input होंगे तो इसी वज़े से आप चेक करोगे इस question में ही पुछा के how many inputs are required in full adder circuit and the correct answer here is option number B, B जो है वो इसका सही answer है ठीक है I hope you understand Now let us solve the next question here वुजदो following logic expressions is incorrect इसमें से कौन सी logic expression जो है वो यहां पर valid नहीं है कौन सी correct नहीं है And the correct answer here is option number B, B इसका सही answer है पहली statement देख रहते हैं, पहला आपके पास है 0xor with 0 1xor with 0, इसकी value जो है आपके पास 1 आती है जो बिल्कुल सही है इसका proof करने का एक और तरीका है, आप इसको expression में convert कर सकते है तो आपके बास आएगा 1 complementation with 0 plus 1 with 0 complementation और जो इसकी value होगी हमारे पास 0 plus 1 that is equivalent to 1 only तो ये value जो है वो यहाँ पर बिल्कुल चाही है दूसरे option में चक करो, जब 1xor with 1 करेंगा अध्यान देना जब भी आपके पास xor होता है, जब दोनों की values exactly same है तब हमेशा इसकी value जो है वो यहाँ पर 0 होती है तो इतना दो हमें पता ही है दर ठीक है और अगर आपके पास 0, xor with 0 करेंगे तो भी इसकी value 0 होती है लेकिन इस statement का जो सबसे बड़ा part यह ही है कि हमने किया है कि 1, xor with 1, xor with 0 अब इस चीज़ से आपको समझना पड़ेगा कि जब भी आपके पास xor होता है xor जो आपके पास होता है xor ठीक है यह जो xor होता है यह associative होता है right, it is associative कहने होता है अगर मारा पास x xor with y, xor with z है इसकी जो अगर इसकी priorities हम decide करेंगे so that is also equivalent to saying x xor with y, xor with z यानि कि जो xor है वो यहाँ पर associative है अब यही इस question को आप समझने की कोशिश करो इस question का यही पार्ट है हमारे पास कि जब 1 xor with 1 और xor with 0 करेंगे तो यहाँ इस तरह से अगर मैं इसकी value करूँँगा तो इसकी value यहाँ से क्या रहेगी इन दोनों की value आपके पास आ जाएगी 0 यानि की 0 xor with 0 हम करेंगे तो इस value is actually 0 only लेकिन यहाँ पर इसकी value आ रहे है यह 1 तो इसी वज़े से बी जो है वो इसका सही आंसर नहीं है ठीक है आई होप यह statement आपको समझ में आया very easy concept बड़ समझ आया होगा आपको यहां से करें जो xor होता है वो associative है चाहाँ इसको left की तरह या right की तरफ करें किसी भी तरफ आप associate करें कोई फरक नहीं परता दोनों का statement same ही रहेगी अगर आपको लगता है कि वो सिर्फ इसको associative करेंगे दोनों का result आपके पास same ही रहेगा मैं आपको समझा देता हूँ जैसे अगर आपके पास कुछ इस तरह से था आपके पास 1 xor with 1 xor with 0 इसको दो तरीके से आप इसको evaluate कर सकते हैं या तापने कुछ ऐसे किया 1 xor with 1 उसकी हमने priority बढ़ा दी with xor with 0 कर दिया या फिर आपके पास 1 xor with 1 xor with 0 आप किसी भी तरीके से आप करेंगे result आपके पास same ही रहेगा जैसे इस दोनों की value आपके पास आएगी 0 xor with 0 the result is going to be 0 only because इन दोनों की value जो है वो यहाँ पर same है इस तरीके ज़र चेक करो 1 xor with इन दोनों की जो values है वो यहाँ पराएगी 1 और इन दोनों से अगर आप xor करेंगे तब भी आपका जो result है वो यहाँ से 0 ही रहेगा तो जब भी आपके पास xor आता है वो associative है या तो आप चाहें left की तरफ associate कर ले या फिर आप तो इसको right की तरफ associate करें दोनों case में इसकी जो result है वो हमेशा same ही रखत रहता है ठीक है चला next in boolean algebra 1 plus 1 plus 1 up to 100 plus 800 times तो इसकी value हमेशा क्या रहेगी देखो basically यह जो इधर represent कर रहा है यह set को दिखा रहा है इसके हम multiple values हम value यहां से देता है की जगह पर हम इसको बोलते है as a true की जगह पर true को represent करने के लिए हम लोग one को use कर देते है की जगह पर हम इसकी value को as a set भी हम लोग बोल देते है ठीक है तो यह bulan algebra में ना इसकी बहुत सारे आहला को नाम है जो हम लोग यहां से बोलते हैं दूसरा अगर हमारे पास के जगह पर हम उसका जब false बोल देते हैं जिसके value 0 भी हो सकती है और के जगह पर हम इसको reset भी हम लोग यहां से बोलते हैं ठीक है अब इस भूल देना जब्रा के एक ही simple चीज़ है यहां पर हमने यहां पर किया है 1 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 1 अप्टू 100 अप्टू 800 टाइम्स ठीक है अब ध्यान देना यह जो operation यहां पर यूज किया है यह आपके बास और gate है ठीक है यह addition नहीं है आपको जो answer जो अभी जीत ने मुझे दिया है आपका answer सहीं नहीं है क्यों? क्योंकि यह और gate है यह बुर्ण algebra में हम gate की बात कर रहे है यहां पर addition नहीं कर रहे है यहां पर addition नहीं कर रहे है बट रैदर हम यहां से और gate की बात कर रहे है तो दो gate है हमारे पास पहला है आपके पास that is or gate और कई जगह पर हमारे पास एक add gate आता है जिसको हम कही जगह से dot की तरह भी represent करते हैं उसके symbols है कही जगह पर जैसे or को represent करने के लिए हम को इस symbol से भी represent करते हैं और and को कुछ इस तरीके से भी represent करते हैं ठीक है तो अब इस question को भी यहाँ पर देखो जैसे question पुछा है हमार पास one और one और one up to soon total 800 times आप कितनी बार करें इन दोनों का जो result है वो यहाँ पर one ही निकलेगा इसके साथ भी आप करेंगे तब भी इसका result one ही रहेगा इन सभी में आप add भी करेंगे तो result आपके पास यहाँ पर one ही रहेगा क्योंकि हमने यहाँ पर सिर्फ और gate को ही हमने यहाँ से बनाया है इसी वज़ा से दकर्ट answer here is option number A A इसका सही answer है चालब जो and gate है और gate है यह दोनों associative है ठीक है and gate and or gate both of them are associative next question if A exor with B is equal to C then which of the following is true कौन से statement जो है वो यहाँ पर true है क्या वो नाम है अरपास A exor with B is equal to C यह इसकी explanation जो है वो यहाँ से बताया गया है then which of the following is true कौन से statement जो है वो यहाँ पर true है जो तो I think D जो है शायद इसका सरी आंसर नहीं होगा but let me check I think D जो है वो शायद इसका सरी आंसर नहीं है मैं समझा रहता हूँ यहां से क्या उतलब है इसका पहला मतब क्या है कि इसका मतब यह था कि अगर आपने A कॉंप्लिमेंटेशन विद B प्लस A B कॉंप्लिमेंटेशन होगा उसकी वैलू यहां पर C आगी ठीक है यह पहले चीज़ को समझा दिया अब भी स्टेट्मेंट को समझने की कोशिश करो हमने यहां पर कुछ किया है इदर that is A A XOR with C is equal to B तो इसका LHS ले लो ठीक है LHS यह वाली वैल्यू है तो यानिकि इसको तो कुछ ऐसे बोल सकते हैं A XOR with C C की जगह पर C का मतलब क्या था C का मतलब था हमारे पास A XOR with B ठीक है और बिकोज इस A और इस A की वालों यहां पर सेम है तो इसी वजह से इस क्याली हो जाएगी आपके पास 0 0 XOR with B तो उसका जो रिजल्ट आएगा वह आपके पास B ही यहां पर निकलेगा इसी वजह से पहली जैस स्टेट्मेंट है वो यहां पर true है तो फर्स स्टेट्मेंट इस true ओके अब option बर B को चेक कर लेता है second option को यहां से चेक कर लेता है तो जैसे अगर आपके पास B XOR with C is equivalent to A तो इसके LHS को ले लो और LHS में मैं C की value का explain कर लेता है तो जैसे अगर आपके पास B XOR with C है तो C की चेके पर मैं इसको A XOR with B भी बोल सकता हूं ठीक है और ध्यान देना जब भी XOR gate है वो commutative भी है देखो दो वर्ट है हमारे पास पहला होता आपके पास associativity और दूसरा होता हमारे पास commutativity ठीक है अब commutative का मतलब क्या है कि अगर हमारे पास A and B है so that is also equivalent to saying B and A उसी तरीके से A XOR with B that is also equivalent to saying B XOR with A ठीक है तो ये जो है वो आपके पास associative है as well as commutative ये ये जो property थी ये वाली ये थी आपके पास commutativity ठीक है अब commutativity में कुछ ऐसे है जहां पर आप commutative नहीं होती जैसे बहुत अचा एक्जांपर है आपके पा NAND तो जो NAND है as well as NOR ये दोनों जो है वो यहां पर कई जिखहा पर ये नहीं है कई जिखहा पर होता है not always but sometimes होता है इसका तरीका मैं आपको यहां से समझा दूँगा यहां से ठीक है I'll tell you but anyway anyways तो इस तरीके साब चेक करो गए जैसे इन दो options को चेक करो तो इसका अंतर में कु value जो है I think मुझे जितना मुझे लग रहा है तो यहां पर इसके आपके पास 0 आ जाएगी बी एक्जाउर विद ए होगे so that means this value is equivalent to a I think यह भी हमारे पास true है यह भी I think this one also true तो पहला भी true है और second भी हमारे पास true है फिससे आथ देख रहते हैं कि यह भी मेरे पास true है और यह आपके पास true है तो third option को यहां से चेक कर लेते हैं थर्ड़ों को चेक कर आपके पास क्या है हमारे पास a एक्जाउर विद बी एक्जाउर विद c is equal to zero सबसे पहले में c की value को लिख लो या फिर हम इस a और b की value को यहां से use कर सकते हैं जिसे a एक्जाउर विद बी करेंगे एक्जाउर विद c यहां पर आपके पास आएगा and this value will be zero I think यह भी आपके पास true रहेगा कुछ mistake तो नहीं करनी चाहिए थी यहां से है ना तो फिर से चेक कर लो तो यह आपके पास value zero ही आ रहे है और यह भी I think seems like कि यह भी आपके पास true है मुझे लग रहा है कि यह भी आपके पास true है ठीक है और इसी बचे से I think a b c तो इसमें से कोई भी answer यहां पर सही नहीं है right all of them are correct सभी जो है वह यहां पर सही है somehow I'm not sure why कोई भी options नहीं है नहीं है तो मदब this scenario is the following is true true तो सारे है a b सही है b b सही है c b सही है और d b सही है तो all of them are correct सभी इस कहां सा जो है वह यहां पर सही है okay clear all of them are correct सभी true है यहां से ओके चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स कोशन है इन डिजिटल लॉजिक इफ ए एक्स और बी इंक यह हो चुका है हमारा न नेक्स हां तो यह हमारे पास नेक्स सो दब पॉसिबल नंबर ओफ बॉलियन फंक्शन विद थ्री वेरिवल्स एक्स य और जड़ सच दाट इस वैल्यूस ठीक है तो इसके लिए में पता रहा है कि आपके पास पॉसिबल नंबर ओफ बॉलियन फंक्शन पूछा गया है ठीक है सच दाट जहां पर यह वाली वैल्यूस यहां पर होनी चाहिए ठीक है कि आपके पास एफ एक्स कॉमा वाई कॉमा जड़ है देन इस इकलिन तो सेंग एफ ओफ एक्स X-issimo, Y- accomplishment और Z- इसे कितने functions यहां से देख लाता है तो पहले यह वाली हो सकती है हमारे पास टूटर पहला x y & z तो अगर मैं इस x के वाले 0 देदे में y के वाले 0 रहेगी और z के वह आपड पर 0 रहेगी तो यह वाला function कौन सा होगा this function is going to be 111 ओके उसी तरीके से अगर मिरे पास 001 है तो इसके वाले कितनी 011 है तो यहाँ पर आपके पास 100 यहाँ पर आपके पास आएगा ठीक है तो यह सारे इस तरीके से values को यहाँ से बता दिया है अब दो चीज़ें यहाँ से समझने कोशिश करना तो सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए कि हमें पास boolean functions क्या होते हैं चाहिए और उस पें कितने inputs हैं तो यहाँ से आपके पास three input है था total त्री input है और three inputs है total कितने combinations बनेंगे हैं यहाँ से कितने combinations बनेंगे तो total आपके पास two raises Ruby combinations पॉसिबल है ठीक है 2 पर 3 combinations और 2 पर 3 combinations में से कितने functions possible है how many functions तो आपके पास 2 raised power 2 raised power 3 याने कि आपके पास 256 functions जो है वो यहां से possible है ठीक है अब इस question में इस statement को समझने है कोशिश करना कि ऐसे कौन कौन से ऐसे pair है जैसे ये वाला और ये वाला ये वाला ये एक pair है ये वाला और ये वाला ये भी एक pair है ये वाला भी ये वाला ये यहां पर एक ये और ये वाला ये वाला ये हमार पास ये पेर है अब ये पुछा कि आपके पास total कितने possible functions possible होगे जैसे मैंने पुछा ना पहले हमरे पास बुलिन function में थे ये ठीन input थे कितने combinations हैं, कितने functions होगे उसी तरह कि पुछा है कि जो एक pair हमार पास रहेंगे तो total कितने अलगला combinations यहां पर बन सकते हैं तो यहां पर भी आपके पास दो जो function जो आपके पास रहेंगे total आपके पास दो choices हैं यहां पर भी यहां पर भी दो choices है तो चॉइसे रहों तब है कि या तो हमार पास ये होगा, या फिर हमार पास ये होगा, ठेक हैं, तो दो चॉइसे, यहाँ पर भी आपके पास दो चॉइसे हैं, और यहाँ पर भी आपके पास दो चॉइसे हैं, तो इसे टोटल कितने functions बनेंगे, जब इन सब को एक जब साथ multiply करेंगे तो total value आपके वास निखलेगी 2 raised to power 4 और you can say 16 तो total कितने functions possible होंगे that is going to be option number B B इसका सही आसर है यह जो question यहाँ से पूछा गया है यह जो explanation है यह basically इस pair को लोग बोलते हैं mutually exclusive terms अगर आपको नहीं बता है मैं समझे तो हमेरे पास कुछ type की functions होते है जैसे mutual exclusive functions होते है और कुछ neutral functions होते है एक होता हमेरे पास mutually exclusive functions और दूसरा हमेरे पास that is neutral functions fine अब जैसे यहाँ पर उन्हें mutual exclusive terms को पूछा गया है यानि कि अगर आपके पास x, y और z है तो हमें इसका उल्टा निकलना है हमेशा तो यानि कि हमेरे पास जहाँ पर भी x हैसा compliment ले लो जो भी आपके पास y था हैसा compliment ले लो और जहाँ पर z है उसका complimentation यहाँ से ले लो अब जैसे simple जी चीज है अगर आपके पास कहीं पर 1, 1, 1 है यानि कि यह आपके पास x की वाल्य है यह y की है और यह z है तो उसका दूसरा जो pair होगा हमारे पास that is 0, 0 as well as 0 यानि कि x complimentation, y complimentation as well as z complimentation होगा यानि यह वतब है कि total यह एक pair है ठीक है यह कौन सा pair है यह mutual exclusive pair है ठीक है और उसी तरीके से जितने भी pairs आप देखेंगे अगर मैं आप से सिर्फ simple से जागर ना बोलता हूँ कि अगर आपके पास total n inputs है total आपके पास n inputs है ठीक है या फिर n variable भी बोलता है अगर आपके पास total n variables है तो total आपके पास कितने combinations होते हैं तो total आपके पास 2 rest power n एक combinations निकलते हैं और इसके कितने functions possible है तो total आपके पास 2 rest power 2 rest power n functions यहां से possible है अब जितने भी आपके पास functions हैं उन सब का एक हमने pair बना दिया यानि कि जैसे यह वाली value थी उसके साथ इसकी जो exclusive term जो होगी वो यह वाली होगी यानि कि जितने भी total आपके पास functions possible है इन सबी में से एक pair ही आपके पास होगा या तो हमारे पास यह वाला होगा या फिर हमारे पास यह होगा बट दोने एक साथ नहीं होगे यानि कि टोटल जितने functions possible जितने combinations जो थे आपके पास इन combinations का half ले लिया हमने ठीक है यानि कि अब अगर मैं इस case के देखने यूज करेंगे तो आपके पास 2 आपके पास n divided by 2 यानि कि टोटल 2 आपके पार n-1 total combinations बनेंगे क्योंकि इतने pair ही तो बन रहे हैं अगर आप चेक कर रहे हैं यहां से अगर मैं इसके वाले 3 ली थी तो कितने pair बने थे टोटल आपके पास 4 pair बने थे और 4 pair कैसे निक्टा था क्योंकि हमने 2 raise power 3 divided by 2 हमने कर दिया था उसका एक pair बना दिया तो आपके पास 2 raise power 2 कर दिया था यानि कि इसके वाले 4 आए थी उस केस में तो वही चीज यहां पर भी हो रही है तो यहां पर अगर जो फंक्शन जो थे आपके पास उसमें जितने भी यह वाले pair थे मैंने इसका half कर दिया अगर इसका half कर दिया तो आपके पास 2 raise power 2 raise power n minus 1 यह value value आपके पास आएगी और इस value को put करेंगे हां से तो 2 raise power 2 raise power 3 minus 1 यानि कि 2 raise power 2 यानि कि 2 raise power 2 raise power 2 यानि कि that is getting a value as 16 तो total यहां पर 16 निगलेगी इसी वज़ए से B is the correct answer here ठीक है? B is the correct answer I hope you understand कुछ doubt है तो पूछ लो next question है कि this is a expression और आपको बताना है इसको simplify करना है और इसको simplify करके इसकी value यहां से बतानी है तो अगर आप statement को देखने है कुछ करें कुछ ऐसा आपके पास है A plus C complementation साथ साथ B complementation plus C complementation यह value आपके पास है इसको extend कर लो तो यहांने कि मैं इन दोनों के साथ मैं इसको extend करूँगा तो आपके पास and that is A B complementation plus A C complementation plus B complementation C complementation plus C complementation अब इन तीनों मेंसे जैसे हम यहां पर भी आपके पास C complementation है यहां पर भी C complementation है और यहां पर भी C complementation है तो मैं common ले रहूँगा तो अन्यकी भी A B complementation प्लस अगर मैं complementation ले रहूँगा तो आपके पास आएगा A plus B complementation plus 1 होगा और इस 1 की वजह से यह पूरी value आपके पास 1 नहीं कर जाएगे तो यानि कि आपके पास AB complementation plus C complementation आपके पास आएगा और अगर आप चेक करेंगे यह option number D से match करेगा so D is the correct answer of this question ठीक है I hope you understand the dash number of gates are required to implement boolean functions dash number of gates are required to implement the functions AB plus C by using only two input nor gate तो अगर आपके पास एक boolean function यहाँ पर given है तो इसको implement करने के लिए आपको total कितने functions की हमें यहाँ पर जब कितने gates की हमें यह से जरुत पड़ेगी question बहुत easy है तो जैसे AB plus C है इसको बनाने के लिए कुछ ऐसा कुछ कर लेंगे यह आपके पास A आ जाएगा यह आपके पास B आएगा और इन दोनों case में हम लोग यहाँ से and operation को हम लोग यहाँ से ले लेंगे और फिर इसके साथ साथ the next cheese हमेरे पास आ जाएगे that is or तो यह जो है वह आपके पास और गेट है तो S expression AB plus C है इतना पार तो I think बहुत easy है यह थां तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन इन्होंने जो पूशन यहाँ से पूछा गया है कि हमें इस nor gate से बनाना है we have to make only by using nor gate ठीक हमें बागी चीदों को use नहीं करना we just have to use as a nor gate अब इसको निकालने का एक और तरीका है बहुत easy और complete मतब बहुत easy तरीका है यहाँ से कि कैसे मैं इस question को solve किया जा सकता है देखो यहाँ पर हमेरे पास क्या है आपके पास AB plus C है ठीक है अब इसकी property है इस property को कुछ ऐसे बोल सकते है कि हम A से C के साथ हम लोग as a और कर सकते है और B और C के साथ हम compliment हम लोग यहाँ से और कर सकते है यह कुछ ऐसे बोल सकते है इसको A plus C and AB plus C ठीक है यह आपके पास आएगा this is a property right it's a very good property अगर आपको नहीं सवजा तो मुचे बता सकते है या फिर इसको आप extend करने के कोशिश करना तो I think you'll be able to find the same expression अब अगर यह expression है तो एक property हमार पास आती है that is De Morgan's law तो यह जो expression है आपके पास जैसे A plus B and B plus C whole complimentation उसका एक और मैंने complimentation मैंने हैं से ले लिए है I've taken two time complimentation और मैं कुछ ऐसा भी बोल सकता हूँ कि because पहला जो है De Morgan's law मैं हैं से यूज़ करूँगा तो आपके पास A plus C complimentation plus B plus C complimentation का whole complimentation आपके पास आएगा और अगर आपको याद है तो यह खुद से आपका यह जो है आपके पास यह आपके पास नौर गेट है और यह जो है वो भी आपके पास नौर गेट है और इन सब के वेश में दुबारा से आपके पास एक नौर गेट है तो कहने हो दब है कि मैं कुछ आसा ले सकता हूँ कि यह आपके पास A है यह आपके पास C है और इन दोनों केस में मैंने यहाँ पर नौर गेट को यूज़ कर दिया उसी तरीके से मैंने यहाँ से B को ले लिया यहाँ से मैंने C को ले लिया और इन दोनों केस में मैंने नौर गेट को मैंने हाँ से बना दिया और जो भी आपका जो result रहाएगा वहाँ पर एक और NOR gate को में हाँ से बना दूँगा तो अपर काम यहाँ से हो गया ठीक है तो यहने की same concept को represent करने के लिए हमें total 3 NOR gate की ही हमें हाँ से जरुवत है we need only 3 nodes 3 NOR gates इसी वज़े से B is the correct answer of this question I hope you understand तो आगे बढ़ देंगे यहाँ से ठीक है तो बिल स्टार्ट इस कोशन है इंच विच विच व फॉलाइंग आदर सर्केट दा कैरी लुक रिपल डिले इस एलिमिनेटेट तो option number A that is half adder option number B is full adder option number C is parallel adders and D is representing कैरी लुक अहेड एडर इसमें से कौन सा एक adder circuit है जहां से हम जब हम carry look हम लोग यहां से करते हैं ताकि उसे जो delay है उसको यहां से eliminate कर पाएं तो यह कौन सा concept है तो अगर आपको याद होगा this is the correct answer the correct answer here is carry a look ahead adder so the correct answer here is option number D D जो है वो इसका सही answer है let me explain here issues there ठीक है तो देखो basically हमारे पास बहुत सारे अलग अलग adders है ठीक है अगर आपको शायद याद होगा आपको बताया भी था तो हमारे पास जैसे हमारे पास two bit error होते है ठीक है जिससे हमारे दो bit को add करना है जिसको हम कई बार इसको half adder भी बोलते है half adder उसी तरीके से एक और चीज़ हमारे पास आता है जिसको बोलते है three bit adder यानि कि इसको full adder भी हम लोग याँसे बोलते है फिर होता है हम parallel adder हम लोग एकालते है parallel adders और parallel adder का सबसे बड़ा जो issue है issue is कि हमारे पास एक delay आजाता है बहुत सारा और इस delay को remove करने के लिए हमने एक और concept यहाँ पर बनाया था इसको बोलते है carry look head adder यानि कि it is a modifications of idle adder ताकि जो भी delay आ रहा है उसको calculate करने के लिए हम यहाँसे carry look add adder को यूज़ करते हैं जो last हमारे पास है यहाँ पर that is sequential adder sequential adder even though इसके लावे भी बहुत सारे circuit हमारे पास आते हैं but this is the basic one यानि कि जो आप बीटे काप कर रही हूं तो some basic concept यहाँ से आती है and here the correct answer here is option number D that is look ahead adder next question को हम लोग यहाँसे देख लेते हैं तो the circuit is equivalent which of the following एक circuit यहाँ पर given है और हमें बताना है कि circuit जो है वो किसको evaluate कर रहा है क्या यह OR gate को represent कर रहा है क्या यह NOR gate को represent कर रहा है क्या यह AND gate को represent कर रहा है या फिर यह OR gate को represent कर रहा है फिर से एक बदेख लो अगर जिन लोगों को नहीं पता है तो I think no यहाँ पर शायद D इसका सही आंसर नहीं होगा ठीक है सर्केट जो है इधर रप्रसंट करा इस रप्रसंटिंग नौर गेट तो B will be the correct आंसर है मैं आपको समझायता हूँ यहां से तो basically आपके पास न यह नौर गेट है यह भी आपके पास नौर गेट यह नौर गेट है यह भी आपके पास नाइड गेट है यह भी यहाँ पर एक नाइड गेट है और यह भी आपके पास एक नाइड गेट है ठीक है all of them are नाइड गेट तो यह अगर एक नाइड गेट को दोनों input आपके बास same है तो इसका जो output आता है वो इस सब कॉंपलिमेंटेशन होता है यानिकि अगर आपके पास A था तो इसका जो output होगा वो A कॉंपलिमेंटेशन होगा और इस 네न की वज़ए से भी आपका दूर जो input है वो B ही है तो यहाँ पर आपके पास B कॉंपलिमेंटेशन आएगा और यह circuit यहाँ से आपके पास output नकलेगा यानि कि A komplementation dot B komplementation whole komplementation को यहाँ से दिखाएगा और इसको अगर represent करेंचे तो यह represent करेंगा यहाँ से A komplementation plus B komplementation that is representing A plus B तो यह A plus B को ही represent करेंगा A plus B और फिर दोबारा से जो सारा से हमारा पसा रहा है यानिकि दोनों इंपूट आपके वास a plus b ही है तो यहां से मैं a plus b dot a plus b का whole complementation को यहां से दिखाएगा और इस वेले को देखेंगे तो यहां पर a plus b complementation के equal ही होगा और यह जो है एक तरीके से यह nor gate को represent कर रहा है इसी वज़े से the correct answer here is option number b भी इसका सही आंसर होगा ठीक है clear है तो again इस question के थोड़ा सा एक और changes यहां पर आए हैं उन लोगों ने क्या किया कि same circuit को हमने instead of NAND इस वर हमने nor gate को बताया है तो आपको बताना है कि circuit जो है कि इसको इंप्लिमेंट कर रहा है it is equivalent to each of the following the circuit is equivalent to each of the following the circuit is equivalent to each of the following option number a XOR gate XOR दूसरा है option number b यानि कि NAND gate option number c is OR gate and d is representing AND gate the correct answer here is option number b यानि कि वो NAND gate को represent कर रहा है concept सुधारता हूं यहां से दबार से कि इसको जो output यहां से होगा because यह जो है वो NOR gate को represent कर रहा है यहां पर भी नौर है यह भी आपके पास NOR है और यह भी आपके पास NOR है यहांड कि जो output होगा यहाँ पर that is a प्लस A का whole complementation यानि कि वो A complementation को ही represent कर रहा है और यह वो भी आपके पास B complementation को दिखा रहा है और यहाँ पर जो आपका output होगा that is A complementation plus B complementation whole complementation वो उसको गर check करेंगे वो A B complementation, complementation यानि कि A B को ही represent कर रहा है और फिर दुबारा से हम इसके जो inputs है दोनों प्यार यहाँ पर भी आपने a b दिया और यहाँ पर भी आपके पास a b दिया यानकि जो इसका output होगा तो y की equation होगी यहाँ से a b plus a b और इसका complete complementation और अगर इसको देखने के कोशिश करेंगे तो यह आपके पास आजाएगा that is a b whole complementation और जो एक तरीके से nand को ही दिखा रहा है इसी वज़े से the correct answer here is option number b b आपका बेखुल सही answer है आगे बढ़ते हैं let's solve the next question here so बहुत direct question है इसमें कोई cap questions का जरुत नहीं है सिर्फ concept है बस आपकोशा गया है they are saying disadvantage of a dynamic ram over static ram आपके बास dynamic ram का जो disadvantage क्या है over static ram इनका आपके पास क्या है option number a higher power consumption option number b variable speed option number c need to refresh the capacitor charge every once in 2 milliseconds and d that is higher bit density so the correct answer here is not option number c c इसका सही answer नहीं है the correct answer here is option number b b इसका सही answer है that means they have the disadvantage of a dynamic ram over static ram is variable speed यानि कि जो उनका speed है वो दोनों की अलग अलग होती है और difference है मैं आपको यहां से दिखाता हूं जिन लोगों clear नहीं है okay concept आपको चाहिए तो let me show you with the help of some links so you can see this website जेक है इस website को भी आप यहां से चेक कर सकते है you can use any other website जो भी आप चाहे किसी भी भी आप यहां से चेक भी कर सकते है तो यहां पर represent कर रहा है characteristics of static ram तो static ram are much faster as compared to DRAM और वही अगर मैं disadvantage उसी तरी किसे अगर मैं static ram के बाद पूछ रहे है यहां से the static ram has higher storage as compared to DRAM static ram takes less power to perform ठीक है कि जो static ram जो है वह comparatively less power चाहिए अगर तो option को भी चेक करेंगे यहां से तो पहला है कि option number A कि higher consumption ठीक है तो basically जो dynamic ram है उसका power of consumption जो है वह जादा होती है तो I think that is true ठीक है I think question अगर आप देखना हो ना question थोड़ा था उल्टा है I'm sorry मैं question थोड़ा आपको गलत समझा दिया है question basically क्या था कि dynamic ram का क्या फाइदा है as compared to static dynamic ram का क्या फाइदा है as compared to static तो obviously पहला जो point है वो है आपके पास higher power consumption तो यह basically वो ट्रू है ठीक है वो ट्रू है देकिने किसका है which is मतब dynamic ram की जो consumption है वो obviously ज्यादा होती है और static जो है वो यहाँ पर consumption that is you know static जो है that is consumption is less बट वो disadvantage नहीं है ठीक है मतब पहला point को देख लो पहला तब क्या है कि आपके पास DRAM जो है ना that is more power इसको more power consumption यहां से use होता है और जो static जो होता है उसके अंदर less power consumption less power consumption यानि कि वो static का फायदा हो गया है ना वो इसका फायदा है तो इसी विज़से A को तो मैं यहाँ पर बोलूँगा नहीं दूसरा अमरे पास है variable speed ठीक है variable speed obviously they have disadvantage यह है कि इसकी जो जो static RAM है they have fixed speed वो variable नहीं होती तो यहाँ पर disadvantage हो गया तीसरा है need to refresh the capacitor charge every once into milliseconds milliseconds seconds यहनि किसी पॉइंट को अगर आप थोड़ा सागे यहाँ पढ़ेंगे ना तो यह चीज़ आपको यहाँ से clear आ जाएगी कि what is the characteristics advantages of static RAM और वो ही नहीं पुछा था disadvantage disadvantage क्या था static RAM has less memory capacity static RAM has high cost of manufacturing the DRAMs ठीक है static RAM comprise of more complex design तो हमें basically static का ना हमें यह disadvantage को हमें चेक करना है कौन सा disadvantage है और इसके बिसे आप चेक करोगे ना तो उसका जो disadvantage है that is variable speed ठीक है वो इसका एक पार्ट है क्योंकि DRAM is that means it is dynamic RAM ठीक है वो ही अगर आप थोड़ा सा यहां से चेक करेंगे कि what is the advantage of dynamic RAM पहला dynamic RAM has low cost of manufacturing दूसर dynamic RAM has higher memory capacities and dynamic RAM does not need to refresh its memory ठीक है तो यह जो है इधर वो advantage है DRAM का और disadvantage देख लो यहां से कि dynamic RAM has low access speed वो disadvantage हो गया DRAM का dynamic RAM has higher power consumption obviously and disadvantage of RAM dynamic RAM data can be lost in case of power loss so obviously इन चीज़ों के आप यहां से देखने ना और हमें बस यही इसका बताना है कि static RAM का disadvantage क्या है as compared to dynamic ठीक है तो हमें static की जारा बारे में discuss करना है ठीक है तो I hope you understand the correct answer here is option number B B इसका से यहांसर है that is variable speed next question how many RAM chips of size 256K multiplied by 1 bit is required to build one megabyte memory अगर आपके पास 256K cross 1 bit की अगर आपके पास chip है memory chip है तो हम उसे कैसे हम इसको 1 MB memory को बना पाए और बनाने के लिए कितने chips के requirement होगी यह हमेरे पूछा है option number A is 8, option number B is 10 option number C is 24, option number D is 32 the correct answer here is option number D answer में आपको बताता हूँ कैसे हम solve करेंगे तो to find the number of RAM इसको calculate करने के लिए हमें दो चीज़े होगे हमें that is total size और उसको आप divide करो that is one RAM size ठीक है अब जैसे इस कुछ में देखने के कुछ करेंगे total हमें चाहिए 1 MB ध्यान देना word जो हमारे पास बाइट है तो यानि total size जो हमें चाहिए वो होगा 2 raise power 20 multiplied by 8 bit ठीक है इसको divide कर दो जो value यहाँ पर given है 256k 256 multiplied by k 2 raise power 10 multiplied by 1 bit ठीक है यह चाहिए होगा तो यहनिके आपके पास 2 raise power 20 multiplied by 8 bit divide by 2 raise power 8 multiplied by 2 raise power 10 multiplied by 1 यहनिके total value आपके पास आएगी 2 raise power 23 divided by 2 raise power 18 so this value is going to be 2 raise power 23 minus 18 or you can say 2 raise to power 5 यहनिके 2 raise to power 5 इसकी value होगी and that is getting a value as 32 तो यहाँ से जो सही answer होगा वो option number D होगा तो D will be the correct answer to this question जो बच्चे गलतिया करते हैं ध्यान देना यहाँ पर जो unit है वो यहाँ पर bits की बात कर रहे हैं और यहाँ पर हम byte की बात कर रहे हैं तो उसके accordingly ही आप अपनी calculations को यहाँ से change कर सकते हैं अगर वो bits के जगे पर byte होता तो आपकी value बहुत अलग होती but because उन्होंने bits पूचा है तो bits के basis पर ही हम यहाँ से calculate करेंगे so d will be the correct answer ठीक है to make the following circuit autology marked box shown below तो यह यहाँ से दिखा रहा है और कुछ options है यहाँ पर जैसे option number a that is OR gate option number b is AND gate option number c is NAND gate and d is XOR gate to make the following circuit as a totology जो circuit है आपके पास as a totology बन जाए तो यह इस कौन सा gate हमें यहाँ पर use करना चाहिए so totology का उदव क्या होता जिसकी value actually 1 हो अगर इसको थोड़ा सा अगरा चेक करेंगे यह वाले पार्ट को पहले चेक करो यहां पर क्या गिवन है हमारे पास X plus X complementation plus Y plus Y complementation actually X plus X complementation इसके value 1 होती है और Y plus Y complementation की value भी आपके पास 1 होगी है so that is why the value should be 1 तो इसी दो ने क्या बोला है कि अगर यह जो कौन सा gate हम use करे यहां से जो output है वो यहां से total 1 निकल हो जाए तो वो हमें यहां से check करना है अब मैं सभी options को check कर रहते हैं जैसे पहला option है आपके पास वो और gate को represent कर रहा है तो यानि कि इस case पर मैं जो circuit हम लोगे उस करेंगा ऐसे और gate तो मैं कुछ ऐसा बना दूँगा कि circuit should be something like this इस तरीके से मैंने इसको और gate को कर बना दिया तो इस case में यह वाला output मैं पता है तो वो x plus y होगा और इसकी बज़े से यह जो इसका output होगा यहां से I think वो भी आपके बास x plus y होगा ठीक है और यहां से जो आपका output इस case में मिलेगा that is x plus y as well as x plus y को दिखा रहा है that is x plus y और यह जो value है वो totology को नहीं represent करा it is not representing 1 वो 1 को नहीं represent करा इसी वाज़े से A इसका सही answer नहीं है second option बबर B को check करो यहां पर जो gate है हमने ऐसे and gate को यूज किया this is representing as a and gate तो इनकी यह circuit यहां पर रहेगा वो भी आपके बास x dot y है और यह वाली value x plus y है तो इनकी यह जो output आपके बास होगा that is x plus y dot x y को represent करेगा और थोड़ा से extend करेंगे value कितमी होगी x dot x dot y plus x plus y dot y dot y तो इनकी आपके बास x y plus x y which is equal to x y only और यह भी यूटले यह जो है this is also not representing ऐसे यूटलाजी यूटलाजी नहीं है तो इसे वह जैसे b b गलत है तो a b गलत है b b गलत है ना check option number c यानि कि हमने and gate को बनाया है तो यानि कि पहले and को बनाया है इस तरीके से ठीक है और इसका हमने complement ले दिया यानि कि जो equation हमारे पास होगी that is x y का whole complementation यानि कि जो equation हमारे पास आएगी that is x plus y dot x y whole complementation और इसको extend करेंगे तो कितना होगा आपके पास x y whole complementation dot x plus x y whole complementation dot y इसको extend करेंगे तो कितना होगा आपके पास x complementation plus y complementation dot x plus x complementation plus y complementation और यह होगा आपके पास y यानि कि होगा आपके पास x complementation dot x plus y complementation dot x plus x complementation y plus y complementation as well as y यह जो value होगा आपके पास तिस representing as 0 यह भी आपके पास 0 होगा यानि कि value होगी हाँ पर that is x y complementation plus x y x complementation y यानि कि X XOR Y को represent कर रहा है यानि कि यानि कि इस अलसो नोट रिप्रेजेंटिंग टॉटलोजी यह भी टॉटलोजी नहीं है तो यानि कि A, B, C तीनों गलत है तो A is not correct, B is not correct, C is not correct लास्ट चेक कर लेते हैं अगर यह ठीक है तो obviously you get अगर यह नहीं है तो यानि कि कुई भी आसर सही नहीं है इस लास्ट केश है वह आपके पास वह XOR को represent कर रहा है तो मैं कुछ इस तरीके से XOR gate को बना दूँगा इतर यानि कि इस रिप्रसंट नहीं कि इसे XOR gate यानि कि जो इसके question होगी है आपर X X complementation Y plus X Y complementation को represent करेगा और final equation होगी हमारे पास that is X plus Y dot X complementation Y plus X Y complementation यानि कि X dot X complementation Y plus X X Y complementation plus Y X complementation Y plus Y X Y complementation यह होगा आपके पास 0 यह हो जाएगा आपके पास 0 यानि कि X Y complementation plus X complementation Y दिखाएगा तो यानि कि यह भी XOR को ही represent कर रहा है यानि कि D भी सही आज़र नहीं है तो A, B, C, D All these are wrong All are wrong इसमें कोई भी आज़र जो है वो यहाँ पर सही नहीं है ओके I hope you understand समझाए आपको तो A, B, C, D सभी गलत है तो I think you get some other value कुछ और value जो है वो यहाँ से होनी चाहिए कोई भी equation जो है मैं आज नहीं करेगा चालो Now let's move on to the next question The following gate network with gate is redundant एक ऐसा gate है जो यहाँ पर redundant है तो वो कौन सा ऐसा gate है जो redundant है वो हमें यहाँ से बताना है तो question what gate का मतब basically क्या है कि हमेरे पास बहुत सारे gate है अगर screen को अगर आप इधर चेक कर रहेंगे यह आपके पास not gate represent कर रहा है ठीक है यह भी आपके पास not है यह जो है आपके पास as a and gate को represent कर रहा है यह भी आपके पास and gate है और यह जो आपके पास है nor gate हमें बताना है कि जो gates है कौन सा gate जो है वो यहाँ पर redundant है यानि कि जिसके बिना भी हम application को बना सकते हैं और कोई फरक नहीं पड़ेगा कोई fact नहीं पड़ेगा yes the correct answer here is option number b b इसका सरी answer है let me explain ठीक है जो लोगों नहीं देखा है तो हमें उनको explanation जो है आपके यहां से देता हूँ ठीक है पहला जो है यह जो दर रिपेसंट कर रहा है वो w complementation है ठीक है तो यानि कि यह वाला जो gate है इसका जो output होगा आपके पास वो w complementation और z होगा यहां पर आपके पास z complementation है तो यानि कि इस equation जो हमारे पास होगी वो है x, y as well as z complementation अब तीरों को use करो last equation जो होगे आपके पास वो है आपके पास w complementation plus w complementation z plus यहां से आपके पास x, y, z complementation का whole complementation तो this is how you can find this complete equation तो यह आपके equation होगे अब इस equation में से अगर आप तिज़ाद देखेंगे इन दोनों में से मैं w complementation को common ले लूँगा तो यहां से w complementation को common ले लिया तो 1 plus z होगा और यहां से x, y, z complementation होगा तो इस पूरे को हमने यहां से complementation ले लिया तो यहांने कि यह w complementation plus x, y, z complementation को whole complementation यहां से आपके पास आएगा ठीके और यह equation होगी आपकी और क्या मैं इससे ज़दा और minimize कर पाएंगे अगर आप चेक करेंगे नहीं इससे ज़दा और इसको minimize नहीं कर सकते यह spinal circuit जो है वो यह आपके पास है तो कहने का उतलब है कि इन दोनों में से यह वाला था और यह वाला था इन दोनों के इससे अगर हम इसको नहीं भी बनाएंगे न यानकि w complementation y अगर आपके पास नहीं भी होगा तब भी यह same equation इसके equal match होगा और यह किसको represent कर रहा है अगर आप चेक करो गए वो इसको represent कर रहा है कि हमें इसकी जरुवत ही नहीं है we don't need gate number 2 हमें 2 की कोई जरुवत नहीं है इसी वज़े से बी इसका सही आंसर है यानकि gate number 2 जो है वो आपका redundant है इसकी जरुवत ही नहीं है I hope you understand now move on to the next question the equivalent the combination circuit given below is implemented with 2 nat gate to which of the following individual gates is its equivalent कौन सी जो equation जो है वो यहां पर equivalent है और यह वाला जो question है वो निले 2017 scientist B का question है easy question है given the answer here in the chat the combination circuit given below is implemented with 2 nat gate 2 nat gate हमने यहां से बनाए है in which the following individual gates is its equivalent कौन सा जो है यहां पर equivalent है कौन से gate से match कर रहा है circuit क्या दिखा रहा है yes the correct answer here is option number C C इसका सही answer है क्योंकि यह भी आपके पास एक NAND gate है और यह भी आपके पास NAND gate है यहां से यह equation होगे that is X यानि की A B का whole complementation और जो दोनों का input लेंगे तो यहां से आपके बाद द्वारा से होगा AB complementation का complementation जो की AB के equal आएगा और यह किसको रपसंट करा है this is representing as a AND gate इसी वज़े से the correct answer here is option number C C इसका सही answer है which one of the following is true कौनसी जो statement है वो यहां से true है option number A NAND gate and AND gate बोथ हर universal gate option number B NOR gate and OR gates बोथ हर universal gate option number C NAND gate and OR gate बोथ हर universal gate option number D NAND gate as a result nor gate बोथ हर universal and the correct answer here is option number D क्योंकि हमारे पास सिर्फ NAND gate और NOR gate यह दोनों जो है universal है लेखो कोई भी जो gate है वो आपके पास universal किस condition में बोल सकता है कोई भी जो gate है वो universal कब होता है वो तब होता है जब आपके बस दो condition हो सकती है यानि कि उस circuit से या तो आपके पास and और उसके साथ साथ एक not operation आपके पास मिल जाए किसी भी तरीके से किसी भी circuit से कोई भी circuit कोई भी circuit उसको universal तब बोलेंगे जब या तो उसके साथ आपको and or not ये दो चीज़ अगर आपके पास बन जाए somehow तो आपके पास वो जो circuit होगा वो universal gate होगा या फिर अगर आपके पास और और साथ not होगा तो इन दोनों operations अगर आप यहां से बना सकते हैं तो हर एक circuit हो इदर से बनाया जा सकता है ठीक है जैसे यहाँ पर and तो है and is universal लेकिन and जो and है दब nand है नand is universal बट and जो है वो universal नहीं है यहाँ पर not जो है वो universal है लेकिन और नहीं है यहाँ पर nand जो है वो universal है लेकिन और नहीं है इसी वज़े से तकरेक नाजा है here is option about D क्योंकि जो nand है वो and plus not इन दोनों से मिलके बना है उसी तरीके से or as well as not वो इन्वर्सल है दोनों से मिलके हम नौर को बना सकते हैं तो हम यह से बताना है कि कि मिनिमम कितने फुल अड़र चाहिए कितने हमें आप चाहिए ताकि हम बना पाएं कि हमें दो डैसिमल नंबर का अड़ करना है यह से तक रेट आंसर है और कोई बुक है जिसको यूज कर सकते हैं मैं आपको बता वे तो यहां से अगर आप गूगल पर कुछ बुक्स अगर आप चेक करेंगे ना यहां से तो पहले ना कुछ का पेज आपको दिखाता हूं ठीक है पेज नंबर है हमारे पास पेज नंबर 177 ठीक है और यह बुक है यहां से यूज करो ताकि चीज़ा आपको समझ जा जाए यहां से तो यहां पर भी पेज नंबर 117 पे इस सर्कृट को मैंने आसे बनाया गया था 77 ठीक है यहां पर शायद अबलेबल होगा गयस तो यहां पर एक कोशन ना यहां से यहां से यह कोशन इदर से आया भी था पहले कोशन ही वाला ठीक है तो जो में जूम इन तो यहां पर इसके प्रोब्लम कआ कोशन था ठाएक है पेज नंबर 177 पे और अगर आप बदा चेक करेंगे इस कोशन के यह कोशन था ठाएक है यह कोशन था ठीक है यह बैस दाbCD adders to add two decimal numbers needs which of the following option नमबर a is half adder and full half add 6 तो यह पूछा गया था है यहां से, यानि कि आपको टूटल फुल एडर चाहिए और टू हमें हाफ एडर चाहिए, तो हमें हाफ एडर चाहिए, तो हमें यहां पर यहां पर तो हमें इसकी एक्सपेशन होगी तो आप इसकी जो कौशन है अगर आपको यहां मिले जाएगी यहां से, तो बदब कई सारे जो प्रेक्टिस्ट करने के लिए बहुत अच्छा होता है, तो this is something that you can do by yourself है न तो correct answer here is as well as 5 pull address as well as 2 half address और circuit चाहो तो मैं circuit आपको बना के दिखा भी सकता हूँ let me see if I can find the circuit here अब पॉसिबल है तो मैं आपको दिखा जाता हूँ धर ठीक है so this is how you can make it ठीक यह आपका circuit हो यहां से तो अगर आप देखने कोश्य करेंगे तो यह भी full adder है यह भी full adder है यह भी full adder है और यह भी full adder है यह भी full adder है तो total आपके पास 5 full adder है और यहां पर और यहां पर 2 half adder है और उसके लाबा हमने कुछ यह represent और gate को represent कर रहा है यह दोनों जो है वो AND gate को represent कर रहा है और यह भी आपके बस और gate को represent कर रहा है ठीक है तो this is something that you can see by yourself also ठीक है circuit apps को बादने चेक भी कर सकते हैं जालो last question for today आज के last question है the encoders encodes are made by three dash gates encodes are made by three dash gates option number A and option number B is OR option number C is NAND gate and D is XOR अगर आपके पास encoder है तो हमें तीन gates हम लोग बनाते हैं तो उसका क्या circuit रहेगा वो आपको मिशे बताना है yes the correct answer here is option number B यानि की OR को ही represent करेगा so B will be the correct answer for this question ठीक है yes that was the correct answer ठीक है तो बाकी हम लोग कल की class में cover करेंगे आज शाम को दो-तिन classes और प्लान करी है as of now I hope you like this session session सायद आपको अच्छी लगी होगी तो चलो anyways we'll see that और बाकी अज एक-दो class और है मैंने प्लान की है तो बाकी आज एक-दो class और है मैंने प्लान की है and take care bye-bye have a good time bye-bye